जय हिंद फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं आज का The Hindu editorial analysis, जिस पे सारी डिटेलिंग आपको इस वीडियो में मिल जाती है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स क्या है, यहाँ पे आपको एडिटोरियल के साथ साथ बैकग्राउंड की डिटेलिंग भी प्रोवाइड करता हूँ, जो आपके जीएस सेक्शंस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है और वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता भी है क्योंकि वहाँ से क्वेरीज और क्वेश्चंस बहुत सारे आते हैं। आज के अगर इस फ्रंट पेज के न्यूज़ को हम पढ़ेंगे तो Canada को लेकर के न्यूज़ है और ये Canada कहाँ आता है, नॉर्थ अमेरिका का एक कंट्री है जो आपका आर्कटिक जोन भी टच करता है Canada. अब Canada और India की रिलेशन की बात करी जाए तो ये बहुत ही ज़्यादा डेटियोरिएट कंडीशन में आ रही है, यानी डाउन बहुत ज़्यादा इनकी जो India की Canada की रिलेशन है बहुत ज़्यादा नीचे स्तर पे जाती हुई दिख रही है। तो यहाँ पे कंसुलर कैंप्स की बात करी जा रही है। ये कंसुलर कैंप्स क्या होता है वो हम जानेंगे। कंसुलर का मतलब होता है कि वो अधिकारी जो आपके कंट्री से दूसरे कंट्री में जा करके और आपके देश के लोग उस कंट्री में अगर गए हैं तो उनकी मदद करना, तो उस अधिकारी को कंसुलर कहते हैं। और वहाँ पे जो कैंप्स लगाए गए थे वो कंसुलर कैंप्स होते हैं ताकि वो अपने देश के नागरिकों की मदद कर सकें। तो यहाँ पे Canada उसको कैंसिल किया हुआ है। तो मेनी कंसुलर कैंप्स Canada में कैंसिल हुए हैं, भारत ने इस प्रकार की बातें करी है। अभी रिसेंटली हरदीप सिंह निज्जर की हत्या हो गई है, असासिनेशन हो गई है, जिसके कारण वहाँ के जो लीडर हैं Canada के वो सीधे-सीधे India पे आरोप लगा दिए हैं कि India ने ऐसे कार्य किए हैं, दुष्कृति किए हैं, जिसके कारण India में और Canada में जो रिलेशन है काफ़ी हद तक बिगड़ गया है। अभी रिसेंटली डोनाल्ड ट्रंप निकल के आए हैं, जो चुने गए हैं वहाँ के प्रेसिडेंट अमेरिका के। देखते हैं किस हिसाब से हम अपने रिलेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। अब यहाँ पे जो डिसीजन निकल के आ रहा है कि ये बहुत ही ज़्यादा इशू निकल के आया है ये कि वहाँ पे जो हिंदू टेम्पल है वहाँ पे अटैक हो रहा है, जो हिंदू महासभा है उस पे अटैक हो रहा है, और वहाँ पे जो प्रो खालिस्तानी डिमांड है, क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो अपने पंजाब एरिया है उस रीजन से निकल के बहुत सारे सिख कम्युनिटी वहाँ पे रिसाइड करती है, रहती है, और वहाँ की रेसिडेंस भी उनको मिल गई है, सिटीजन भी मिल गई है, और सिटीजन ही नहीं वो वहाँ के कैबिनेट में भी चले गए हैं। तो कैबिनेट में भी वो जाके वहाँ पे अपना पार्टी से संबंध बना चुके हैं, वहाँ की सारी परिस्थितियों को जानते हैं, और जो प्रो खालिस्तान का डिमांड है, प्रो खालिस्तान का डिमांड जो भारत का पंजाब प्रोविंस है उसको अगल-बगल से जोड़ के प्रो खालिस्तान कंट्री के रूप में डिमांड मांगते हैं। इन सब इशू को जो बैकग्राउंड डिटेलिंग आपको बताया मैं अभी, इन सब इशू को वहाँ पे बहुत बड़ा मुद्दा बना के प्रोटेस्ट हो रहा है। किसके खिलाफ? India के खिलाफ। तो India के खिलाफ बहुत पहले समय से ही इशू निकल के आ रही है। 1984 में अगर हम चले जाएं, 1984 में जब जाते हैं तो जो, अ, सिख का यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट हुआ था, वार हुआ था, और जो ब्लू रिवॉल्यूशन बोला गया था इसको, इस हिसाब से ब्लू ब्लू ऑपरेशन बोला गया था। तो ब्लू ऑपरेशन में भी बहुत सारे सिख लोगों की हत्या हुई थी। कहीं ना कहीं बहुत सारी इशू इस प्रकार से जुड़ी हुई है जो आपको समझने की ज़रूरत है। तो यहीं पे बहुत सारे वायलेंसेस पुनः हुए हैं। तो अपने अपने कॉन्सुलर को India, अपने अपने एनवाय को, एम्बेसडर को भारत India बुला लिया है। ये थी इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो मुझे आपको बतानी थी। अब यहाँ पे बात करी जा रही है India Canada की जो रिलेशन है वो हर मामले में अगर बोली जाए तो ऑलमोस्ट टेन बिलियन डॉलर की हम लोग व्यापार फील्ड से जुड़े हुए थे। टेन बिलियन डॉलर कम नहीं होता है और हमारा सबसे ज़्यादा उनसे ट्रेड था, उनका थोड़ा कम था, लेकिन हम लोग एक्सपोर्ट ज़्यादा करते थे और इम्पोर्ट थोड़ा कम करते थे। एजुकेशन के फील्ड में अगर बात करें तो एजुकेशन के फील्ड में भी हमारे स्टूडेंट वहाँ पे गए हुए, ऑलमोस्ट थ्री लाख स्टूडेंट ट्वेंटी ट्वेंटी में ट्वेंटी ट्वेंटी टू में गए थे और ये पर ईयर दो लाख तीन लाख जाते रहते हैं, जिसके कारण ये एक बहुत बड़ा इशू भी है। तो जियो पॉलिटिक्स किस हिसाब से चलेगी वो देखने योग्य बातें रहेंगी। कमला हैरिस की बातें निकल के आ रही हैं। ये एक कैंडिडेट थी आपके यूएस के इलेक्शन में, तो इलेक्शन तो हार गई, डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन जीत गए। डोनाल्ड ट्रंप किस पार्टी से हैं? तो रिपब्लिकन पार्टी से हैं। ये कमला हैरिस जी डेमोक्रेटिक पार्टी से थी और डेमोक्रेटिक पार्टी से थी तो इन्होंने कहा कि हम इलेक्शन हार गए हैं लेकिन हम लड़ाई नहीं हारे हैं, ये चीज़ इन्होंने बोला। और इन्होंने और भी बहुत सारी बातें ये कही कि डोनाल्ड ट्रंप जब हारे थे पिछले सेशन में तो डोनाल्ड ट्रंप ने अपने अपने जो उनके सपोर्टर थे उनसे उन्होंने हिंसा तक करवाई है, हम लोग तो ऐसा कुछ नहीं कर रहे हैं। तो ये ऐसी बात इन, इनका स्टेटमेंट रहा है। देखते हैं कि इस हिसाब से वर्ल्ड पीस चलती है, क्योंकि पावरफुल कंट्री अभी इलेक्ट के, इनके प्रेसिडेंट इलेक्ट होके आए हैं, तो देखना पड़ेगा कि किस हिसाब से वेस्ट एशिया खास करके मैं फोकस करूंगा, किस हिसाब से वो डील करते हैं, जैसे कि Israel, Palestine, ईरान, ये सब कंट्री, चाइना, कैसे इनको डील करेंगे। यहाँ पे आता है लाइफ लाइन इन डिस्ट्रेस। किसी भी नदी की अगर पॉल्यूशन की ये स्थिति हो जाए तो आप समझ सकते हैं उस कंट्री में किस हिसाब से एडमिनिस्ट्रेशन चल रहा होगा। ये सीधे सीधे क्वेश्चन खड़ा करती है आपके एडमिनिस्ट्रेशन पॉलिसी पर। अब यहाँ पे ये कोई दूसरी नदी नहीं है, भारत की सबसे पवित्र और पूजनीय नदी मानी जाती है, उनमें से एक नदी है जिनको हम यमुना कहते हैं। तो यमुना नदी है ये। अब यमुना नदी पे घाट पे यहाँ पे छठ के बहुत सारे श्रद्धालु लोग छठ होते हैं। देखिए बहुत ही एंशिएंट फेस्टिवल है ये छठ, बहुत एंशिएंट। इसको, इस व्रत को माता सीता ने भी किया है, याद रखिएगा, माता सीता ने भी इस व्रत को किया है। अब ये सीधे-सीधे नेचर से जुड़ा हुआ है। यहाँ पे हम उग-, उगते हुए सूरज को और ढलते हुए सूरज को हम प्रणाम करते हैं। दोनों सूरज को यहाँ पे अर्घ दी जाती है और प्रणाम की जाती है और सारी की सारी नेचुरल एस्पेक्ट वाली चीज़ें हम यहाँ पे माँ को चढ़ाते हैं। यहाँ पे नेचर से जुड़ने का प्रावधान है। ये कोई सिंपल सा पूजा और पाठ के संदर्भ में मत देखिएगा, ये नेचर के कंजर्वेशन का भी एक आइडिया है। ये बहुत ही व्यापक, इस पे बहुत कुछ मैं बता सकता हूँ, लेकिन यहाँ पे सबसे ज़्यादा पोल्यूशन पे फोकस अभी करने का बात है। तो यहाँ पे छठ पूजा थी, छठ पूजा की आप सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई। लेकिन यमुना की जो पोल्यूशन अभी इस प्रकार से देखने के लिए मिल रही है वो क्या है, उस पोल्यूशन के पीछे कारण बहुत सारा हो सकता है। सबसे पहले क्या, जो भी डायरेक्ट सीवेज जाता है किसमें, मान लीजिए ये नदी है और इस नदी में फैक्ट्री से निकलने वाले सीवेज, वाटर ट्रीटमेंट प्लांट से निकलने वाले उनके कूड़े कचड़े और सारे के सारे जो डंप यहीं पे नदी में अगर आके मिल रहे हैं तो क्या होगा। तो केमिकल इंडस्ट्री से भी केमिकल निकल के जा रही है और हर प्रकार से जो पोल्यूशन है, डोमेस्टिक पोल्यूशन, फैक्ट्री पोल्यूशन, सारे के सारे नदी में अगर हम उड़ेल देंगे और हम ट्रीटमेंट कराएंगे ही नहीं तो ये नदी का यही कंडीशन होगा। तो इस कंडीशन के लिए हम स्वयं जिम्मेदार हैं। ये जो वाइट वाइट झाग देख रहे हैं फोम, ये हम ही लोग जिम्मेदार हैं और हम ही लोगों को भुगतना पड़ रहा है। अब ये जो पानी चल के आ रही है दिल्ली की, जिसे लाइफ लाइन बोला जाता है, ये लाइफ लाइन वाटर रिसीट करेगी, पेंट्रेट करेगी, परकुलेट करेगी अंडरग्राउंड में। अंडरग्राउंड में जा करके ये पानी वैसे तो नेचुरली तरीके से अर्थ जो है इसे फिल्टर आउट तो करेगी, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन यहाँ पे जितने भी केमिकल हैं वो कहीं ना कहीं पानी में मिलेंगे और बिना हमारे फिल्टर में होके हमारे ग्लास तक ये प्रॉब्लम पहुँचेगी। तो हमारे जो प्लांट्स मटेरियल हैं, जो फ्लोरा फौना है, वो भी तो इसी से सर्वाइव कर रहे हैं, तो उनको हम हार्म कर रहे हैं कि नहीं। तो सस्टेनेबल तरीके से अगर देखेंगे तो बहुत बड़ा क्वेश्चन निकल के आ रहा है। कहीं ना कहीं हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर निकल के आ रही है। हम लोग केवल और केवल प्रोडक्शन, प्रोडक्ट और ट्रेड, इन पे ध्यान दे रहे हैं। हम लोग सस्टेनेबल पे कहाँ ध्यान दे रहे हैं, बहुत बड़ा क्वेश्चन यहीं पे मिल के आ रहा है। आगे बढ़ते हैं। ऑल और एनी, ये बहुत बड़ा एक न्यूज़ निकल के आया है। इसको दो एडिटोरियल को मैं एक साथ कंबाइन करके आपको समझाऊंगा। ये तो पहला एडिटोरियल है और इसके साथ ही एक छोटू सा एडिटोरियल ये भी है, आर्टिकल के रूप में निकाला है इन्होंने, अपना व्यूज़ बताया है, इसको भी हम कवर करेंगे दोनों एक ही साथ। तो यहाँ पे हम सबसे पहले यहाँ से शुरुआत करेंगे कि स्टेट जो है, पहले तो मैं इसको बता चुका हूँ, स्टेट Article 39 की बातें कर रहा है। यहाँ पे Article 39 बी और सी जो क्लाज है उसकी बात चल रही है। तो Article 39 और बी में क्या है, तो स्टेट के पास ऐसी क्षमताएं हैं, रिसोर्स हैं कि वो उसको टैकल करे। स्टेट के पास थोड़ी सी ये पावर दी गई है। अब ध्यान दीजिएगा, ये DPSP में आती है। अच्छा, आपकी बैकग्राउंड डिटेलिंग थोड़ी सी मैं पहले चेक करा देता हूं ताकि काफ़ी कहीं ना कहीं कंफ्यूजन ना हो पहले। तो अगर DPSP की हम बात करें, directive principle of state policy, जो यहाँ से क्वेश्चंस भर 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 के पूछता है, तो ये क्या है, part four of the constitution of India में मेंशन है 36 से लेके 11 तक। अच्छा, फंडामेंटल राइट कितने कितने से है, तो ये आपके 12 से लेके 35 तक आता है। यहीं से 36 से लेके इक्यावन तक चौथे पार्ट में और ये तीसरे पार्ट में आता है। तो फंडामेंटल राइट थर्ड पार्ट में और ये फोर्थ पार्ट में DPSP आता है। इसको कहाँ से लिया गया है, तो सीधे सीधे आयरिश आयरलैंड से लिया गया 1937 में, और ये लोग कॉपी किए हैं स्पेन से, ये भी याद रखिएगा, ये भी छोटू सा क्वेश्चन पूछ दिया है। भीमराव अंबेडकर जी ने इसे नोवेल फीचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन बोला है। ग्रैनविल ऑस्टिन की अगर बात करें तो कंसाइन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, ये दोनों फंडामेंटल राइट और DPSP को इन्होंने बोल दिया। DPSP instrument of instruction indicate करती है गवर्नमेंट ऑफ India एक्ट 1935 में। ये फोकस किस में करता है, इसका टारगेट एरिया क्या है, इकोनॉमिक होना चाहिए, सोशल डेमोक्रेसी पे फोकस होना चाहिए। ये पॉलिटिकल पे फोकस नहीं करता है। पॉलिटिकल पे फोकस कौन करता है, फंडामेंटल राइट करता है। पॉलिटिकल एस्पेक्ट पे फोकस फंडामेंटल राइट करता है। ये सोशल और economic aspects of country focus करता है। Forty second constitutional, forty fourth, eighty six और नाइन्टी सेवन, ये चारों आपके DPSP से भी जुड़े हुए हैं, याद रखिएगा। फोर्टी सेकेंड उन्नीस सौ छिहत्तर में आया था, फोर्टी फोर नाइनटीन सेवेंटी एट में आया था, एटी सिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है टू थाउजेंड टू में आया था, नाइन्टी सेवेंथ की बात करें तो ट्वेंटी इलेवन में लाया गया था। यहाँ पे कुछ आर्टिकल हैं जो ऐड किए गए हैं, thirty nine, thirty nine A, forty three A, forty eight A यहाँ पे ऐड किए गए हैं। और चौवालीसवां अमेंडमेंट एक्ट 1978 में आर्टिकल 38 में ये कहता है कि मिनिमाइज करिए इनइक्वालिटी इन इनकम, जो भी इनकम यानी रिच और रिचर हो जा रहे हैं, पुअर और पुअरर हो रहे हैं, तो गैप बहुत ज़्यादा बढ़ता चला जा रहा है, इसको कम करना है। 2002 में बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल ऐड करता है, वो आर्टिकल 21 ए ऐड करता है, ये याद रखिएगा। आपके किसमें ये ऐड होती है, आपके फंडामेंटल राइट में। और ये आर्टिकल 45 का मैटर है जो मेड करता है एलिमेंट्री एजुकेशन, तो यानी प्रारंभिक शिक्षा बच्चों में मिलनी चाहिए। 97 2011 में आता है, ये कोऑपरेटिव सोसाइटी लेके आता है। यहाँ से क्वेश्चन बहुत भर भर के पूछा गया किस आर्टिकल में ये है, तो 43 बी में ये पड़ता है। तो ये एक जिस्ट हो गई आपको directive principle of state policy की। हालांकि अगर इसकी पूरी डिटेलिंग की हम बात करें तो ये इन्फोर्सेबल नहीं है, ये स्टेट के ऊपर है कि क्या इम्प्लीमेंट करेगा क्या नहीं, ये कोर्ट में इन्फोर्सेबल नहीं है, इस पे आप कोई चीज़ लेके लड़ नहीं सकते। तो ये स्टेट की कंसाइंस होती है, उनका विश और विल डिपेंड करता है कि इसको इम्प्लीमेंट करना है या नहीं करना है, ये उनके ऊपर है, ये बात याद रखिएगा, जो कि मुझे आपको बताना था। अभी इसकी बैकग्राउंड डिटेलिंग जो अभी आपको दिया मैं, अब यहाँ पे पॉइंट पे आते हैं। असली असली अगर पॉइंट पे आए हम यहाँ पे, तो हमें क्या देखने को मिलेगा? यहाँ पे ये देखने को मिलेगा तो जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसकी जो इकोनॉमिक फिलॉसफी है और सोशलिस्ट फिलॉसफी है, DPSP की जब भी बात करी जाएगी तो इसी फिलॉसफी की ही बात करी जाएगी। क्यों? क्योंकि इसी मुद्दे को लेकर के DPSP में बातें रखी गई हैं, सारी की सारी फिलॉसफी इकोनॉमिक और सोशलिस्ट एस्पेक्ट की डाली गई है। तो directive principle of state policy में डाली गई है। अब क्या इशू निकल के आ रहा है, तो स्टेट के पास कितना पावर होना चाहिए कि ये कंसंट्रेशन ऑफ रिसोर्सेज की बात कर रहा है। अब कंसंट्रेशन ऑफ रिसोर्सेज जब भी आ जाती है तो लैंड की बात होती है, नेचुरल रिसोर्सेज की बात आ जाती है, खास करके प्राइवेट प्रॉपर्टी की बात करी जा रही है। तो कितना ये अपने इसको गार्ड कर सकता है, कितने हद तक स्टेट के जो लैंड है प्राइवेट प्रॉपर्टी उसको अपने अंडर में रख सकता है, इसी पे काफ़ी बड़ा क्वेश्चन निकल के आया है, उसी को हम समझेंगे। यहाँ पे क्या बातें करी जा रही हैं, तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि स्टेट का ऑब्लिगेशन होना चाहिए कि ये कॉमन गुड हो, यानी स्टेट अगर गवर्नमेंट है, फॉर एग्जांपल अगर उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट है तो Uttar Pradesh government private property को एक पर्टिकुलर यूज के लिए ना ले ले, एक कॉमन गुड के लिए ले, यानी पब्लिक वेलफेयर की बात करी जा रही है यहाँ पे। पब्लिक वेलफेयर अगर नोशन में रहेगा तब जाकर के ये सबसे अच्छी बातें होगी। इस प्रकार से सुप्रीम कोर्ट अपना जजमेंट रिसेंट दिया है और प्रिवेंट करे कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ, जो जो भी वहाँ पे प्रॉपर्टी है, वेल्थ है, उसको एक हाथ में प्राइवेट प्लेयर को देने से बचे, क्योंकि ये कॉमन गोल के लिए, कॉमन गुड के लिए बात करी जा रही है। और प्रोडक्शंस जो है वो अलाउ करे जो Fundamental rights के अगेंस्ट में नहीं है, can be allowed against fundamental right और इंडिविजुअल। तो ये इसके चक्कर में बातें बोली जा रही हैं जो आपको जानने बहुत जरूरी है। यहाँ पे working of the economic system जो कॉमन डिट्रीमेंट है, जो कॉमन कॉमन गोल से हट के बातें करी जा रही हैं, वो पाया जाता है आपके 39 बी और सी में। तो यह इसी की हम बात कर रहे हैं, 39 बी और clause c, इन दोनों क्लॉज की हम बात कर रहे हैं। तो रिसेंट वर्डिक्ट जो आया है नाइन जज बेंच ऑफ सुप्रीम कोर्ट, वो क्या कह रहा है कि not all private resources would fall under the ambit of material resources. सारे के सारे जो प्राइवेट रिसोर्सेस हैं वो मटेरियल रिसोर्सेस में नहीं जाते, ये कम्युनिटी Article 39 में आता है। यानी अब स्टेट के पास ये इतना स्टेट है, स्टेट गवर्नमेंट के पास ये इसका स्टेट है, अब यहाँ पे जितने भी प्राइवेट प्रॉपर्टी हैं सारे तो इसके हाथ में नहीं जाते, लेकिन अगर कॉमन गुड्स के लिए बात करें, वेलफेयर की बात करें, तो वो कहीं ना कहीं उसके निकल के आती है। तो वो लिमिटेड लगाया है, आप सब चीज़ नहीं ले सकते यहाँ पे, वही बातें करी जा रही है यहाँ पे। और एक बड़े ब्रॉड व्यू में बात करी जा रही है, आप उसको ले सकते हैं। और लिमिटेशंस की बात जो कह रही है यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट कह रहा है, तो प्राइवेट प्रॉपर्टी को स्टेट्स सब्जेक्ट के रूप में तो देखा गया है, लेकिन स्टेट की ही एक लिमिटेशन है, उसको वो क्रॉस ना करे। कोर्ट यहाँ पे मेजॉरिटी से अपनी ओपिनियन को रिजेक्ट करता हुआ पा रहा है कि जो एक्सपेंसिव भी है, जो उनके पहले जो जज थे उन्होंने जो लिया है कि any private resource including individual owned, ये इसके एम्बिट में पड़ता है, इसको जो है क्या रिजेक्ट किया है उन्होंने। क्या कि मान लीजिए ये आपका लैंड है, स्टेट चाहे तो इस पे ले सकती है, इस प्रकार का जजमेंट था, ये इसको काटा गया है। यही बात कह रहा है एकदम सिंपल शब्दों में। Directive principle can not be seen through any particular ideological prism, यानी एक विचारधारा के उद्देश्य को रख के आप इस चीज को डायरेक्ट DPSP को इंप्लीमेंट नहीं कर सकते, इसको डिसअप्रूव कर दिया है। मेजॉरिटी ऑफ जो व्यूज है इसी थ्योरी को निकल के आ रही है कि प्राइवेट रिसोर्स की अगर बात करें तो ये part of the community resource होना चाहिए, ना कि इंडिविजुअल रिसोर्स, चाहे गवर्नमेंट की हो चाहे प्राइवेट प्लेयर की हो। तो ज़्यादा से ज़्यादा फोकस इसी पे। अगर आप कोई लैंड ले रहे हैं तो आप वेलफेयर की बात करेंगे, पब्लिक के वेलफेयर की बात करेंगे, ना कि प्राइवेट के वेलफेयर की बात करेंगे, तो ये गड़बड़ हो जाएगी। इसी को लेकर के यहाँ पे मुद्दा निकल के आया। लैंड की बात करी जा रही है कि एक्विजिशन किस हिसाब से होना चाहिए, तो ये प्रिंसिपल ऑफ इमिनेंट डोमेन यानी एलोकेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्स ये होना चाहिए फेयर और ट्रांसपेरेंट प्रोसेस से। ये नहीं कि भैया हम एक्विजिशन ऑफ द लैंड कर लिए और जिसका एक्विजिशन किए, जिसका लैंड हम लोग लिए, एक्विजिशन का मतलब क्या होता है, हम लैंड लिए तो उस लैंड का हमें पेमेंट सही से किए ही नहीं, सही रेट पे नहीं किए, सही टाइम पे नहीं किए, फायदा क्या हुआ, कुछ भी नहीं, वो और ही ज़्यादा गरीबी में पहुंच जाएंगे। तो ये कहीं ना कहीं इन मुद्दों पे भी ध्यान देना पड़ेगा। साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि प्राइवेट प्रॉपर्टी स्टेट की क्या होनी चाहिए, उस पर लिमिटेशन भी लगाया है। ये नहीं कि हर प्राइवेट जो भी इंडिविजुअल है आपके स्टेट में उसका आप लैंड छीन लेंगे, इस पे भी उन्होंने बहुत लगाया। लैंड आप छीनिएगा तो एक कॉमन गोल के लिए होना चाहिए, पब्लिक वेलफेयर के लिए होना चाहिए। उसी को लेकर के यूटिलिटी सर्विस इंडस्ट्रीज, ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल जस्टिफिकेशन है DPSP को लेके, ये जो रिक्वायरमेंट आती है कि किसकी यूटिलिटी जो लैंड लेंगे उसकी किस हिसाब से होगी। मेजॉरिटी ऑफ द राइट यही कहता है अधिकार की कॉन्स्टिट्यूशनल मेकर कॉन्शियसली article 39 में ये ब्रॉड टर्म में मेंशन किए हैं कि they do not tie down future regime to any particular stand of economic thought. तो इकोनॉमिक थॉट की बात करी जा रही है। अब आता है एक और चीज जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आता है 44 में, तो 44 1978 में हुई थी, जो राइट टू प्रॉपर्टी को निकाल के 300 ए में रख दिया गया है और पार्ट 12 में रखा गया। तो राइट टू प्रॉपर्टी ये कोई फंडामेंटल राइट भी नहीं है। पहले क्या थी? फंडामेंटल राइट थी। अच्छा, मेरा क्वेश्चन ये है, इसको कौन से आर्टिकल से निकाल के इसको डाला गया 300 ए में पार्ट 12 में? तो ये मेरा क्वेश्चन है, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं। बाकी सारी चीज़ें क्रीम मलाई तो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी। अब यहाँ पे बात ये आ रही है, तो अभी रिसेंटली जस्टिस जो सुधांशु धूलिया ने है, उन्होंने इस सिग्निफिकेंस को, बहुत सारे सिग्निफिकेंस को जो भी बताया वो नकारा है और कहा है कि क्वेश्चन ऑफ द मेजॉरिटी ये होनी चाहिए कि लिमिट करे इसको मटेरियल रिसोर्स की जो वर्ड यूज हुआ है, तो मटेरियल रिसोर्स और विजडम ऑफ लेजिस्लेचर होना चाहिए, एक प्रॉपर पब्लिक वेलफेयर का विजडम होना चाहिए, किसका? स्टेट गवर्नमेंट का, कि किस हिसाब से वो अप्रोच कर रही है इस मटेरियल रिसोर्स की। तो मटेरियल रिसोर्स को अप्रोच करने के लिए एक आइडियाज होना चाहिए पब्लिक वेलफेयर वाला, तभी वो आगे बढ़े। अब ये जो अभी आपको बताया तो वी आर कृष्णा अय्यर का इंटरप्रिटेशन इसी को लेकर के Article 39 भी मैंने बोला दो आर्टिकल और एक एडिटोरियल एक आर्टिकल को आपको मैं एक साथ कवर करूंगा, तो ये वही है। 39 बी यहाँ पे यही प्रोवाइड करता है ऑनरशिप, क्या, control of material resources of the community. तो देखिए यहाँ पे कम्युनिटी का बात कर रहा है, यहाँ पे इंडिविजुअल का बात नहीं कर रहा, लेकिन स्टेट इस फील्ड में आता है, तो ये बेस्ट होना चाहिए क्या, सबसर्व कॉमन गुड, ये नहीं कि एक प्राइवेट प्राइवेट गुड की बात करी जाए, प्राइवेट गोल, प्राइवेट गोल की बात करी जाए, ये नहीं है। यहाँ पे सीधे और सीधे किसकी बात करी जा रही है, एक कॉमन गोल की बात करी जा रही है, जिसे हम पब्लिक वेलफेयर की बात कह सकते हैं, समाज की बात कर सकते हैं, किसी प्राइवेट प्लेयर की बात नहीं करी जा रही है यहाँ पे। तो ये 39 बी में मेंशन है। State of Karnataka versus Ranganath Reddy 1977 case, V R Krishna Iyer ने यहाँ पे सेपरेट लिखा है कि इंटरप्रेट किया है material resource of the community होना चाहिए, जो Article 39 बी क्लॉज में है। तो Article 39 clause बी में ये मेंशन है। और क्या कह रहा है कि ऑल नेशनल वेल्थ, सारे के सारे नेशनल वेल्थ यहाँ पे इस प्रकार से आ रहे हैं, नॉट मेयरली नेचुरल रिसोर्सेस, और all the private and public resources sources of the meeting material जो आवश्यकता हो। तो यहाँ पे प्राइवेट और पब्लिक दोनों को लेके आ रहे हैं, किसके, state of Karnataka versus Ranganath Reddy 1977 में। अब करंट मेजॉरिटी ओपिनियन क्या निकल के आया है, जो सेवन जज बैठे थे और इनके आईसीजी डीवाई चंद्रचूड़, तो यहाँ पे इनका इंटरप्रिटेशन ये है कि V R Krishna Iyer every privately own property, जो प्राइवेट तरीके से आप कोई लैंड खरीदे हैं या फिर कोई कंपनी है, इंडस्ट्री है खरीदी है, उस कंपनी और प्रॉपर्टी की बात कर रहे हैं, तो ये यूज किया जा सकता है स्टेट के द्वारा ये मटेरियल रिसोर्स के रूप में। किस चीज़ के लिए? तो सब सर्व करने के लिए। क्या कि ये कॉमन गुड को सर्व करे, इस पर्पज को सर्व करे, ये नहीं कि बस प्राइवेट के लिए। ये एक रिजिड इकोनॉमिक आइडियोलॉजी है जो एडवोकेट करता है greater governmental control over private resources. तो ये इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट था जो मुझे आपको बताना था। अब DPSP की थोड़ी सी और अगर बैकग्राउंड में जो आप गए हैं यहाँ पे, आशा करते हैं आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अगर क्लियर हुई है तो फ्रेंड्स ये मेरा चैनल है, इसको शेयर करें दूसरों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा, और सब्सक्राइब करने पे हमें बहुत ही ज़्यादा इंस्पिरेशन मिलती है। तो शेयर कर सकते हैं नए नए फ्रेंड्स से ताकि उनको भी इस वीडियो के बारे में पता चले। अब यहाँ पे DPSP की बैकग्राउंड डिटेलिंग के साथ कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल आते हैं 36 से लेके 51 तक, उसको हम देख लेते हैं जल्दी से। 36 में डेफिनेशन ऑफ स्टेट दिया गया है, 37 में प्रिंसिपल जो दिया गया है क्या क्या है इसमें एप्लीकेशन के लिए, 38 में स्टेट सिक्योर करता है सोशल ऑर्डर और promotion of welfare of the people, 39 हम सभी लोग इसी की बात कर रहे हैं, देख सकते हैं certain principle of policy to be followed by the state. अब यहाँ पे DPSP है, अब ये क्या इतना बड़ा ये ब्रॉड एस्पेक्ट है जो कोई स्पेसिफिक लाइन को मेंशन नहीं करता है, कुछ प्रिंसिपल पॉलिसी की है जो स्टेट को फॉलो करनी है, तो वो क्या है इसमें बहुत कुछ आ सकता है, इतना ब्रॉड ये एरिया है। 39 ए हम सभी लोग जानते हैं, फ्री लीगल एड होना चाहिए गरीबों के लिए। 40 में विलेज पंचायत है, 41 में right to work education public assistance है, 42 में यहाँ पे human condition work maternity relief है, यानी वुमेन अगर काम कर रही हैं उनको लीव मिलना चाहिए प्रेगनेंसी के समय। लिविंग वेजेज है वर्कर के लिए 43 में, 43 ए में पार्टिसिपेशन ऑफ वर्कर है इंडस्ट्री के लिए। प्रमोशन ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी कई बार क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है, 43 बी में है। यूनिफॉर्म सिविल कोड अभी रिसेंटली चल ही रहा है। 45 में चाइल्डहुड केयर और एजुकेशन 6 साल की उम्र तक यहाँ पे देने का प्रावधान है। 46 में प्रमोशन ऑफ एजुकेशन और शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब की बात करी जा रही है। 47 में ड्यूटी ऑफ स्टेट की बात करी जा रही है, raise the level of nutrition और standard of living improve public health 47 में बात करी जा रही है। 48 में ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री, ये वही आर्टिकल है जो मिल्च एनिमल को कटिंग के लिए रोकता है, याद रखिएगा, यानी जो भी दुधारू पशु हैं उनको रोकता है कटने के लिए, ये वही आर्टिकल है, आर्टिकल 48। 48 ए प्रोटेक्शन करता है क्या, improvement environment safeguarding of forest and wild life. 49 में प्रोटेक्शन मॉन्यूमेंट प्लेस ऑब्जेक्ट आ जाता है, अपनी विरासत की बात करता है। 50 में सेपरेशन ऑफ जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव की बात करता है, दोनों एक नहीं है, हम सभी लोग जानते हैं, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी ये तीनों अलग-अलग बॉडी हैं, तीनों सेपरेटली कार्य करती हैं, लेकिन जब भी बात आती है लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव की तो यहाँ पे ओवरलैप हो जाता है।
Article 51 की बात करें तो promotion of international peace and security होती है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये आर्टिकल। तो ये थी सारी बैकग्राउंड डिटेलिंग। अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट अगर बढ़े आगे तो टेस्टिंग टाइम आ गया है किसका, तो डोनाल्ड ट्रंप जी का टेस्टिंग टाइम आ चुका है। अब इस टेस्टिंग टाइम में हम ये देखेंगे कि इस प्रकार से ये क्लाइमेट एक्शन को लेके चलते हैं, क्योंकि ये बहुत सारे इशू था जो इन्होंने बोला था क्लाइमेट एक्शन, क्लाइमेट चेंज जैसा कोई चीज़ है ही नहीं, ये एक फेक वर्ड है इन्होंने बोला था। अब इस प्रकार की चीज़ें जो करता हो तो किस हिसाब से लेके चलेंगे वो देखने योग्य तो आने वाले समय में बातें होंगी। इंपॉर्टेंट डेडलाइन है यहाँ पे क्लाइमेट चेंज और पब्लिक हेल्थ के लिए, तो 2030 तक कुछ गोल्स हैं उसको अचीव करना है, जैसे कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का जो लक्ष्य है 2030 है। इसमें से कितने हो गए, मैं कुछ ही दिन पहले यहाँ पे सारी डिटेलिंग आपको दिया हूँ कि कितने हम लोग गोल्स का प्रतिशत कंप्लीट कर रहे हैं। ऑलमोस्ट 15% भी सही से हम नहीं कर पा रहे हैं। तो किस हिसाब से कार्बन को हम कम करेंगे, फिनांस किस हिसाब से पुअरर कंट्री को कम करेंगे कि क्लाइमेट मिटिगेशन हो सके, एडाप्टेशन प्लान क्या होना चाहिए, बायोडाइवर्सिटी को कैसे सुरक्षा दें, किस हिसाब से एंटिसिपेशन किया जाए फ्यूचर को कि क्या-क्या करना है, पेंडेमिक आ रहा है जैसे कोरोना जैसे बहुत सारी इशू, इंस्टीट्यूट करेंगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को, इसी पे मुद्दों पे बात करी जा रही है। तो अभी बहुत अच्छे सम-, सही, सही तरीके से तो चल नहीं रहा है इस डिकेड में, यानी 10 साल में अगर देखा जाए तो बहुत सही तरीके से नहीं चला। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप अब यूएस के प्रेसिडेंट बनेंगे और शपथ लेंगे तो ये गोल कैसे चलेगा उसी को देखने योग्य बातें हैं। तो कलेक्टिव एक्शन की बात करी जा रही है, डिमांड की यहाँ पे लेके चलने की ज़रूरत है। अगर पहले ही बात करी जाए तो कॉप 16 का जो समिट हुआ है, वर्ल्ड की रिचेस्ट कंट्री की बात करी जा रही है, ये मना कर दिए हैं क्या कि कमिटमेंट करने से, जो भी इनका कमिटमेंट था कि हम पे करेंगे बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट के लिए जो प्राइवेट सेक्टर है उनको और फंड करेंगे, ये फंड वंड कुछ नहीं किए उस वक्त, ये सीधे सीधे मना कर दिए। कॉप 29 होने वाला है अजरबैजान बाकू में, उसको हम देखेंगे। यहाँ पे अजरबैजान बाकू में जो रि-, रिपोर्ट निकल के आएगा तब हम सारी डिटेलिंग में देखेंगे। अभी तो ऊपर ऊपर का डिटेल चल रहा है। ट्रंप यहाँ पे यही बात कह रहे हैं यूएस, यूएस में कि जो पेरिस एग्रीमेंट हुआ है, हम क्या किए हैं, हम रिफ्यूज किए हैं कि हम फंड भी नहीं देंगे डब्ल्यू एच ओ को। डब्ल्यू एच ओ यहाँ पे हैरान हो गया था किस समय, जब कोविड नाइन्टीन आया था। तो कोविड नाइन्टीन के पेंडेमिक से बहुत हद तक इन्होंने ये आरोप लगा दिया डब्ल्यू एच ओ पे कि ये चाइना को सपोर्ट कर रहा है, क्योंकि चाइना इसको फंडिंग करता था और चाइना के सपोर्ट में जाकर के जो समय पे पेंडेमिक आया तो ये इन्होंने इन पे आरोप था, ये बताए नहीं थे, इसकी वजह से ये इनका फंडिंग भी रोक दिए। तो जो रिसर्च उसर्च था सारी चीज़ें वहाँ पे ठप पड़ी थी, बहुत हद तक ये वेलफेयर कार्य भी नहीं कर पाते थे। कौन? डब्ल्यू एच ओ। ये कार्बन इंटेंसिव इंडस्ट्रीज है, इसका जो एक्सपेंशन है इसको प्रमोशन के लिए ये फोकस करते हैं। अब इस प्रकार से जो हिडन चीज़ें हैं, पॉलिटिकल एजेंडा, वो कैसे लेके चलेंगे, इनकी क्या-क्या कमजोरियां हैं, कैसे ये आगे लेके चलेंगे, क्या प्रॉब्लम है, चैलेंजेस है, वो देखने को मिलेगा। इसी प्रकार से वर्ल्ड की रेपिडली श्रिंकिंग कार्बन की अगर बात करें तो जो बजट होनी चाहिए वो तो श्रिंक कर रहा है, यानी पैसा ही नहीं रहेगा तो जो अभी लिस्ट डेवलपिंग कंट्री हैं वो कैसे इस पे फोकस करेंगी। आप सीधे-सीधे कोल अपना इस्तेमाल कर करके तो आप डेवलप्ड हो गए हैं, यानी कार्बन इमिशन करके आप लोग डेवलप्ड हो गए हैं, लेकिन जो डेवलप्ड डेवलपिंग नेशन है, जो लिस्ट डेवलपिंग नेशन है, जो इमर्जिंग नेशन है, उनका क्या, क्या भाई उनका क्या, वो कैसे क्या करेंगे? वो आपके रिन्यूएबल एनर्जी पे आपके कहने से थोड़ी ना आ जाएंगे। तो यहाँ पे यही सारी प्रॉब्लम है। तो क्लाइमेट चेंज बहुत ही बड़ा इशू बना हुआ है। क्या बाइंडिंग एग्रीमेंट है, कमिटमेंट है, इन सब इशू को भी देखने की जरूरत पड़ेगी। यूएस यूरोप की अगर ट्रेड की बात करी जाए तो यूरोप में new carbon border adjustment mechanism यहाँ पे कार्य कर रहा था। यूएस रिड्यूस करेगा क्या, एडाप्टेशन फाइनेंसिंग, जो अभी आपको मैं बताया किस हिसाब से कंट्री की बजट ड्रेन हो रही है और इसको किस हिसाब से कंप्रोमाइज करेंगे, डील करेंगे। ट्रंप का जो री इलेक्शन अभी हुआ है, पुनः चुने गए हैं प्रेसिडेंट के रूप में, वो हायर प्रीमियम बात बोली जा रही है कि गवर्नमेंट सपोर्ट किस हिसाब से करेगा, किस हिसाब से नहीं करेगा। तो देखते हैं। हालांकि बात करी जाए तो ये क्रोनी कैपिटलिस्ट हैं यूएस से, लेकिन देखने योग्य बातें हैं किस हिसाब से लेके चलेंगे। Scientist collaboration, evidence based policy making, इन सब की बात करी जा रही है कि लेके चलना पड़ेगा, तभी जा करके कोई एक कॉमन गोल हम अचीव कर पाएंगे, नहीं तो हम नहीं अचीव कर पाएंगे। तो ये थी सारी डिटेलिंग। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। यहाँ पे इंपॉर्टेंट कन्वेंशन ऑफ पार्टीज है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। United Nation Framework Convention on Climate Change UNFCCC इसको कराता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 95 में कहाँ हुई थी और 2024 में कहाँ हो रही है, अजरबैजान बाकू में ये होने वाली है। आशा करते हैं आपको ये समझ में आया होगा। ये पूरी डिटेलिंग है, आप इसको एक स्लाइड देख लीजिएगा। अब आते हैं नेक्स्ट, India और पाकिस्तान जो यहाँ पे मॉडिफाई कर रहा है Indus water treaty. Indus water treaty क्या है, तो इंडस वाटर ट्रीटी को समझने के लिए आपको मैं यहाँ पे बता दें कि जो भारत का जम्मू कश्मीर और लद्दाख वाला रीजन है, पंजाब वाला रीजन है, इस रीजन से होते हुए कुछ नदियां निकलती हैं, उन्हीं नदियों की बात करी जा रही है इंडस वाटर ट्रीटी के अंतर्गत। तो यहाँ पे टोटल छः रिवर हैं जो इस ट्रीटी में आती हैं। वो सीधे सीधे अगर देखा जाए तो वो रिवर कौन सा है, तो Indus water treaty upper riparian और लोअर राइपेरियन। अपर राइपेरियन जो ऊपर से निकलती आती हैं, लोअर राइपेरियन जो नीचे से निकल के आती हैं पंजाब वाले रीजन से अगर बात करी जाए तो, तो ये दो रिवर स्ट्रीम मानी जा रही हैं जिनकी हम यहाँ पे फोकस कर रहे हैं। उसी इंडस वाटर ट्रीटी की India और पाकिस्तान के बीच में हुआ था कि किसको कितना यहाँ पे नदी से लाभ होगा, क्योंकि वो बहुत फर्टाइल लैंड हो जाती है जब वो पाकिस्तान में प्रवेश करती है। तो लेकिन भारत अभी रिसेंटली बहुत सारे नदी पे कंस्ट्रक्शन कर रहा है। तो ये इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो मुझे आपको बतानी थी। आर्टिकल अगर यहाँ पे बात करी जाए, article 12 clause 3 of the Indus water treaty यही यहाँ पे कह रहा है जो अभी रिसेंटली फॉर्मल इशू में आया है। तो आर्टिकल 12 ये कह रहा है कि इसमें जो है अलाउ हो सकता है मॉडिफिकेशन समय समय पे अगर ज़रूरत हो, और India कोई ये ऐसा ट्रीटी साइन नहीं किया है कि वो किसी कंट्री को हार्म नहीं पहुंचा सकता। हालांकि India कभी इस प्रकार का सोचता नहीं है, लेकिन ये ओपनली बोला है कि हम ऐसा कहीं ट्रीटी साइन ही नहीं किए हैं। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, तो ये International Court of justice जिसे आईसीजे हम बोलते हैं, तो International Court of justice जो है वहाँ पे पूरी डिटेलिंग आपको अभी बैकग्राउंड में मैं इसका दूंगा, चिंता करने की बात नहीं है। अब सबसे पहले थोड़ी सी बैकग्राउंड डिटेलिंग में जाएंगे और देखेंगे कि इंडस वाटर ट्रीटी कब हुआ था, क्या-क्या हुआ था। अब बैकग्राउंड डिटेलिंग देखें तो 19 सितंबर 1960 में India और पाकिस्तान को इस ट्रीटी से बांधने वाला कौन सा ग्रुप है, तो ये वर्ल्ड बैंक है, जो कि याद रखिएगा क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है इंडस वाटर ट्रीटी के बीच में। वेस्टर्न रिवर और ईस्टर्न रिवर, जिसे अपर और लोअर राइपेरियन रिवर बोल सकते हैं। तो ये जो है चेनाब, झेलम और इंदस, ये एक ग्रुप में आता है और रवि, ब्यास, सतलज India के अधिकार में आता है। तो यहाँ पे आई सी जे याद रखिएगा, इससे याद हो जाएगा आपको। और राम ब्याहे सीता याद रखिएगा, कोड बना लीजिए, कुछ भी आप अपने मन से बना सकते हैं। तो ये India के अधिकार में आता है और इसका एक्सक्लूसिव राइट हो जाता है और इन रि-, इन रिवर को ये पास करेगा। ये रन ऑफ रिवर यानी जो रिवर होंगी वो जाएंगी, ऐसी बातें बोली जा रही है, इसको रोकेगा नहीं India, इस हिसाब से बातें बोली जा रही हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं इंदस रिवर है, झेलम की रिवर है, चेनाब है, रावी, ब्यास और सतलज। तो ये लोअर राइपेरियन रिवर है, ये अपर राइपेरियन रिवर है। तो इनको कंट्रोल करने के लिए ये और भारत इनको कंट्रोल करने के लिए India को पावर दिया गया। इंडस वाटर कमीशन भी बनाया गया है और जो यहाँ पे टोटल इंस्पेक्शन करता है ओवर हंड्रेड ईयर्स। तो याद रखिएगा 1960 में इसकी स्थापना हुई थी, वर्ल्ड बैंक यहाँ पे रोल प्ले किया था। तो ये थी पूरी डिटेलिंग। अब यहाँ पे चैलेंजेज को कैसे मैनेज करना है, तो जो ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन और मेंटेनिंग है कि पानी फ्लो होना चाहिए और जो बेटर मैनेजमेंट है वो इंडस वाटर बेसिन में यहाँ पे पानी का फ्लो रुकना नहीं चाहिए। आर्टिकल सेकंड यहाँ पे क्या कह रहा है, ईस्टर्न रिवर, तो रवि, सतलज, ब्यास और पाकिस्तान के अंतर्गत कौन सा आता है? इंदस, झेलम और चिनाब, जो पहले ही बताया। तो ये I W T Indus water treaty, ये इस प्रकार का प्रोविजन इसमें है ही नहीं कि आप किसी को हार्म पहुंचा सकें, जो सीटी डिटेलिंग आपको अभी मैं दे दिया हूं। तो यही इस आर्टिकल में पूरी डिटेलिंग है। अब यहाँ पे अगर हम पानी भी रोक लेते हैं तो हम पे कुछ करा नहीं जा सकता, बस ये International Court of justice में जाकर के कुछ केस कर सकते हैं। और वो केस क्या होगा भाई, हमने कोई ट्रीटी नहीं साइन किया है कि हम, हम पानी भेजें या आपको हार्म करें। तो हम India जो है कई सारे प्रोजेक्ट पे, ऑलमोस्ट थर्टी प्लस प्रोजेक्ट पे कार्य कर रहा है, डैम बनाने का, रिवर बनाने का। तो भाई देखिए, अगर डैम बनाने का हम सोच भी रहे हैं तो भी हमें आईसीजी ने अलाउ किया है। यहाँ पे यही बात कह रहा है, आईसीजी ने अलाउ किया है और हम उस चीज़ को फॉलो भी करते हैं। तो India इस प्रकार से सोचता है। आशा करते हैं ये चीज़ें आपको समझ में आई होगी। फ्रेंड्स, ये टेलीग्राम का चैनल है, पीडीएफ के लिए आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत सारे इस पे वीडियोज भी मिलते हैं, पीडीएफ भी मिलते हैं और सारे मटेरियल भी डाल दिए जाते हैं। नेक्स्ट बात करी जा रही है बाकू की, अजरबैजान क्लाइमेट चेंज का किस हिसाब से यहाँ पे चलेगा। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मुझे यही लगा N C Q G, new collective quantified goal. इसमें ये डिटरमाइन करेगा कॉप 29 में किस हिसाब से फाइनेंस कॉप, यानी यहाँ पे एक फंड बनाया जाएगा, वो किस हिसाब से टर्न आउट होगा। इसकी शुरुआत की अगर बात करी जाए तो कॉप पेरिस कॉन्फ्रेंस से ही शुरुआत हो गई है, लेकिन यहाँ पे लग रहा है ये निकल के आएगा। तो एनसीक्यूजेड याद रखिएगा, क्यूजी ये न्यू कलेक्टिव क्वांटिफाइड गोल की बात करी जा रही है, जो फाइनेंस कॉप के टर्म्स के भी जाना जाता है। अब यहाँ पे देखा जाएगा कि किस हिसाब से किसको किसको ये चीज़ें दी जाएंगी। अब डिटेलिंग अच्छी वाली अगर जब तक नवंबर में ये होना है अजरबैजान कॉप 29 में, तो सारी डिटेलिंग आपको दे, दे दूंगा मैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी, इसीलिए मैं सोचा इसको कवर कर दूं। आगे अगर बात करी जा रही है यहाँ पे तो हिंदू के जो रिपोर्ट्स हैं यहाँ पे वो लॉरल वन आइफ्रा एशिया मीडिया अवार्ड 2024 के जीते हैं। याद रखिएगा, ये काफ़ी सम्मान की बात है। The Hindu आप भी पढ़ते हैं तो काफ़ी सम्मान की ये बात होती है। एयर क्वालिटी कमीशन यहाँ पे डबल कर दिया है फाइन, किस पे? तो फार्मर के स्टबल बर्निंग पे। ये क्या होती है स्टबल बर्निंग? जो खेत में धान गेहूं होते हैं वो जब कट जाते हैं तो उनकी पराली बचती है, इस पराली को स्टबल करते हैं और जब इसको खेत साफ करने के लिए जला दिया जाता है तो English में स्टबल बर्निंग कहा जाता है। तो ये वही धुएं हैं जो अभी आपको दिख रहे हैं। इसके कारण क्या हो रहा है? इसके कारण सारे जगह से, मान लीजिए ये दिल्ली है, ये राजस्थान है, ये मध्य प्रदेश है, ये यूपी है, इस हिसाब से हरियाणा है, इस हिसाब से जो भी एनसीआर वाले रीजन हैं वहाँ से धुआं उठ के यहाँ पे दिल्ली में पोल्यूशन मचा देते हैं, जिसके कारण यहाँ पे पीएम 2.5 और 10 में वृद्धि हो जाती है। तो यहाँ पे फाइन ढाई हज़ार से पाँच हज़ार कर दिया गया, जो एकड़ के हिसाब से जितना लैंड होगा उस हिसाब से बढ़ा दिया गया है, और दस हज़ार और तीस हज़ार भी किया जाएगा और पाँच एकड़ से ऊपर की है लैंड पे अगर आप जलाते हैं तो। तो इस हिसाब से बात यहाँ पे करी गई है। देखिए, ये कोई पेनाल्टी कर देने से फार्मर मुझे नहीं लगता इस हिसाब से कृत्य करेंगे। हाँ, डर सकते हैं वो, लेकिन उनके पास ऑप्शन आप दीजिए, उनके पास ऑप्शन दीजिए, उस ऑप्शन से ही वो रिजॉल्व होंगी। यहाँ पे बहुत ही अच्छी पॉलिसी प्लान और इम्प्लीमेंटेशन की ज़रूरत है, ना कि इस प्रकार का पेनाल्टी। फार्मर पहले से ही डिस्ट्रेस में है, उन्हें आप अगर प्रोवाइड नहीं करेंगे ये असिस्टेंस कि इन पराली का वो करें क्या, एक अल्टरनेटिव प्रोवाइड करिए ना, तब जा कर के वो फार्मर रुकेंगे। नहीं तो फार्मर ऐसे ही बहुत ही ज़्यादा वो, वो उनको अवेयरनेस है नहीं कि जलाने से उनका ही खेत का नुकसान हो रहा है। जो फार्मर के फील्ड में केचुए हैं वो फार्मर के फ्रेंड्स माने जाते हैं, उनकी डेथ हो जाती है, प्रोडक्शन ऐसे ही घट जाती है। वो क्या फॉस्फेट, नाइट्रोजन और पोटेशियम, डीपीके, ये सब मार मार के तो प्रोडक्शन कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ मोड़िए, जिसके कारण उसी जो स्टबल है उससे वो अपने ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर का भी प्रयोग करें। तो उसके तरफ मुड़ने की ज़रूरत हमें है। अब यहाँ पे Israel जो है 5.2 बिलियन का पैक्ट साइन किया है कि 25 next generation F fifty fighter jet खरीदेगा। तो ये जेट खरीदने पे बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं बेंजामिन नेतन्याहू, और यूएसए सपोर्ट में तो था। अब ट्रंप जीत के आए हैं तो देखते हैं क्या करेंगे, देखते हैं यहाँ पे क्या निकल के आता है। आयरलैंड भी साउथ अफ्रीका के साथ यहाँ पे खड़ा हुआ है कि आईसीजे में जीनोसाइड का केस चल रहा है, अब साउथ अफ्रीका ने ऐसा किया है। तो ये Israel के विरुद्ध में आयरलैंड भी निकल के आया। क्यों ना आया Israel के विरुद्ध में? क्योंकि Israel ने सीधे सीधे अगर बात करी जाए तो जीनोसाइड ही किया है वहाँ पे। तो जीनोसाइड किया है जिसके कारण 45,000 प्लस लोगों की डेथ हो गई है। किस वाले पार्ट में? गाजा वाले पार्ट में, गाजन रफा वाला सिटी में, तो वहाँ पे लोगों की डेथ हुई है। और उस, उसमें से सबसे ज़्यादा किसकी? तो ऑलमोस्ट मान के चलिए 20,000 के आसपास बच्चों की डेथ हुई है, जो छोटे-छोटे बच्चे हैं, एक साल, दो साल, पाँच साल, दस साल, बीस साल, उन बच्चों को साफ किया गया है, महिलाओं को टारगेट किया गया है। क्यों? क्योंकि प्रोडक्शन पावर इन्हीं के पास होती है, जो उस प्रोड्यूसिंग एज में है उनको टारगेट कर लो, इनकी पॉपुलेशन ऐसे ही घट जाएगी। अब आईसीजे इतना इंपॉर्टेंट आता है यहाँ पे, उसकी बैकग्राउंड अभी बोला था मैं दूंगा। तो यहाँ पे International Court of justice है, ये छह ऑर्गन यूनाइटेड नेशन की जो बॉडी है उसमें से एक आती है और इसकी हेडक्वार्टर हेग नीदरलैंड में स्थापित है।
ये सक्सेसर है किसका? पीसीआईजे। ये पहले किस नाम से जाना जाता था? Permanent court of international justice, जो लीग ऑफ नेशन के नाम से 1920 में स्थापना करी जाती है। अब देखिए ये पीसीआईजे आईसीजे बन जाता है, International Court of justice, और ये league of nation United Nation बन जाता है। तो याद रखिएगा लीग ऑफ नेशन बहुत ज़्यादा वर्ल्ड वार सेकेंड के बाद कार्य करता नहीं है, तो यूनाइटेड नेशन इसको बना दिया जाता है। आईसीजे की बात करें तो इसमें 15 जज होते हैं जो इलेक्ट किए जाते हैं यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा। सिक्योरिटी काउंसिल 9 साल की टर्म के लिए, याद रखिएगा क्वेश्चन यहाँ से बन चुका है। और कोई भी ऐसी कंट्री ऐसी नहीं होनी चाहिए जो एक कंट्री से दो या फिर एक से ज़्यादा कह लें, एक कंट्री में एक से ज़्यादा जज यहाँ पे चुने गए हों उसी समय। तो आईसीजे की अगर बात करी जाए तो इसकी स्थापना कब हुई थी? International Court of justice 26 जून 1945 को, जिसके एक सौ तिरानवे मेंबर हैं, कंट्री मेंबर। तो इसकी कार्य क्या है, फोकस क्या करता है कि बहुत सारे जो नेशन के इशू हैं उसको, बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट को, हर प्रकार के प्रॉब्लम को नेशन लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे ये रिजॉल्व करता है, यही इसका कार्य है। तो Israel का जो गजा पार्ट है, ये वाले पार्ट में बहुत सारे लोगों की डेथ हो चुकी है, Israel इस पे बम्बार्डिंग कर रहा है। ये वेस्ट बैंक है। जब भी आप मैप देखिए अगल-बगल बहुत सारी चीज़ें आपके सामने मिलती हैं, वो देखने योग्य बातें हैं। गोलन हाइट का लोकेशन, ये वाले लोकेशंस, डेड सी का लोकेशन, गल्फ ऑफ अकाला का लोकेशंस, ये बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाती है। तो आशा करते हैं जो अभी पैलेस्टीनियन और Israel का इशू आपको एक्सप्लेन किया वो सब समझ में आया होगा। फ्रेंड्स, अगर चैनल और वीडियोस जो एक्सप्लेन किया वो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन जरूर दबा देना ताकि जो भी नोटिफिकेशंस पहुंचना हो आप तक अच्छे से पहुंचे। एक कार्य कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कर सकते हैं ताकि नए-नए जो भी वीडियोस मैं बनाऊं उन तक आसानी से पहुंच सके। Thank you for watching the Hindu editorial analysis by pura Academy.